हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। Indrakshi Dham में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम बात करने वाले हैं कि यदि हमें कोई विशेष व्यक्ति या शत्रु बार बार परेशान करता हो, प्रताड़ित करता हो, ऐसी अवस्था में हमें क्या करना चाहिए कि जिससे वो व्यक्ति हमें परेशान ना करे, तंग ना करे और शांत चित्त होकर के वो बैठ जाए। हम किसका अहित नहीं करना चाहते और ना ही किसी का अहित करना चाहिए। उपाय वो कि जिससे हमारा कार्य हो जाए और बिना किसी दोष के। तो ऐसी ही कुछ चर्चा आज हम इस अंक में आपसे करेंगे। आइए फिलहाल आज का हम पंचांग देखते हैं। 9 जून सन 2021 ज्येष्ठ मास बुधवार, कृष्ण पक्ष, संवत 2078, तिथि आज चतुर्दशी है, नक्षत्र कृतिका, राहु काल 12 से 1:30, दिशा शूल उत्तर पूर्व दिशा। किसी भी व्यक्ति की जन्म पत्रिका में सिक्स्थ हाउस, छठा घर, रोग का भी होता है और शत्रु का भी होता है। आपके छठवें स्थान से देखा जा सकता है कि आपके किस प्रकार के शत्रु होंगे, गुप्त शत्रु ज़्यादा होंगे या सामने ही मुखर पर आपके शत्रु ज़्यादा होंगे। बहुत लोग पीठ के पीछे से वार करते हैं और बहुत लोग हमारे मुख के सामने आकर ही हमसे बुरा भला कहने का प्रयास करते हैं। ऐसी स्थिति में हम कैसे बचें, हम अपने शत्रु को शांत कैसे करें, उसके मन को शांत कैसे करें, क्या करना चाहिए। ऐसी बहुत सारी दिक्कतें बहुत लोगों को अपने कार्यालय में, अपने दफ्तर में या अपने समाज में, सोसाइटी में, अपने आस पड़ोस में इस प्रकार की दिक्कतें कहीं ना कहीं व्यक्ति को बन जाती हैं। तो हमें बचना कैसे चाहिए? तो जैसे हमने बताया, सबसे पहले तो आप अपनी जन्म पत्रिका का छठा भाव, सिक्स्थ हाउस, हमें देख लेना चाहिए कि कुंडली का छठा घर क्या कहता है, उसकी स्थिति कैसी है, उसके कारक की क्या स्थिति है और जो वहाँ पर ग्रह बैठे हैं उनकी क्या स्थिति है और कौन से ग्रहों की उस पर दृष्टि पड़ रही है। ये सारा का सारा अच्छे से किसी विद्वान व्यक्ति को दिखा लें और उसके बाद भी जो वो आपको उपाय या कोई मंत्र देते हैं वो आपको करना चाहिए। दूसरी स्थिति, कुंडली नहीं है तो इंसान के हाथ की रेखाएं, यहाँ ऊपर मध्य से थोड़ा सा ऊपर यहाँ होता है राहु और मध्य से थोड़ा नीचे होता है केतु। राहु और केतु के बीच में एक स्थान होता है शत्रु स्थान। ये छुपे हुए शत्रुओं का भी पता लगाता है। उस स्थिति में यहाँ पर किस प्रकार की आकृति बनी है, किस प्रकार का योग बना है, और इसी के साथ साथ यदि किसी व्यक्ति का चंद्रमा बहुत नीच होगा, निर्बल होगा, कमज़ोर होगा और सूर्य बहुत कमज़ोर होगा और मंगल ए और मंगल बी दोनों मंगल बहुत कमज़ोर होंगे, ऐसी अवस्था में भी आपका शत्रु पक्ष सदैव आपके ऊपर हावी रहेगा। हमेशा आप उससे प्रताड़ित होते रहेंगे, परेशान होते रहेंगे। अब ये तो हमने जान लिया, या हम वैसे भी समझ में आ जाता है कि हमें बहुत व्यक्ति तंग करते हैं, परेशान करते हैं, हमें क्या करना चाहिए। यहाँ बहुत लोग ऐसी अवस्था में बगलामुखी मंत्र का पाठ करते हैं, बहुत लोग पढ़ते हैं, लेकिन हमेशा ध्यान रखना, बहुत विपत्त काल में हमें शत्रु के प्रति हमें कुछ तीक्ष्ण मंत्रों का प्रयोग करना चाहिए बहुत विपत्ति आने पर। अन्यथा हमें ऐसे उपाय निकालने चाहिए जिससे किसी का कभी भी अहित ना हो। आइए मैं बताता हूँ। शत्रु का नाम दूध से लिखें, किस पर? कोयले के ऊपर। काले कोयले के ऊपर शत्रु का नाम दूध से लिख दें और किस दिन लिखें? सोमवार के दिन। ऐसे सात कोयले ले लें, सात कोयलों पर शत्रु का नाम दूध से लिख दें और सफ़ेद कपड़े में बांध दें। काला कोयला सफ़ेद कपड़े में बांध करके सिर्फ एक सोमवार उसे जल प्रवाह कर दें। ऐसा करने से आप देख लेना, जैसे पानी में कोई चीज़ बह जाती है, उसके मन से शत्रुता निकल जाएगी, शत्रुता बह जाएगी धीरे धीरे। दूसरी बात, भोजपत्र के ऊपर उस व्यक्ति का नाम लिख दें जो आपके प्रति बैर भाव रखता है और नीचे अपना नाम लिख दें। दोनों नाम लिख करके मंगलवार के दिन शहद में डिप कर दें, डुबो दें और ऊपर से अच्छे से ढक्कन कार बंद करके और उसको कहीं भी आप या तो निर्जन स्थल में कहीं गुप्त रूप से दबा दें या उसे कहीं भी घर में रखें। दो बातें आगे समझ में। और तीसरी बात आपको और बता रहे हैं, ये मंत्र बहुत ही अद्भुत है, अनेकों बार ये मंत्र काम में आता। ज्ञानी नाम अपि चेतांसी देवी। दुर्गा सप्तशती में जो पहला ही चैप्टर है, यानी कि सप्तश्लोकी दुर्गा का है ना, उसके बाद तो फिर तेरह अध्याय हैं और कवच वगैरह है।
सप्तश्लोकी दुर्गा में दो मंत्र हैं, एक पहला और एक सातवें नंबर का। इन दोनों मंत्रों की एक एक माला करें, नहीं तो पहले मंत्र की एक माला करें। ओम ज्ञानी नामपि चेतांसी देवी भगवती ही सा बलादा कृष्ण मोहाय वाला। एक मंत्र लास्ट में भी है, वो जब जब बहुत अति हो जाए, सर्वाबाधा परशमनम त्रैलोकस्य अखिलेश्वरी एवमेव, ये वाला मंत्र है। लेकिन जब इस मंत्र को पढ़ें तो मन में कोई ऐसी भावना नहीं लाना है कि शत्रु का विनाश हो। विनाश किसका हो? उसकी बुद्धि का। उसकी बुद्धि में जो हमारे प्रति हमेशा कड़वाहट भरी रहती है, हमेशा उसकी बुद्धि में षड्यंत्र चलते रहते हैं, हे परमात्मा उसके वो षड्यंत्रों का विनाश हो, वो हमारे प्रति ऐसा बैरभाव न रखे। दोनों मंत्रों की एक एक माला आप चालीस दिन कर लीजिएगा। हम आपको पूर्ण विश्वास दिलाते हैं वो व्यक्ति ईश्वर ने चाहा तो आपके साथ मित्रवत व्यवहार करेगा। दूसरी बात, किसी भी खाने पीने की चीज़ पर उस व्यक्ति का नाम लिखा जाए जो आपसे बहुत ज़्यादा वैर भाव करता है, बहुत ज़्यादा वैर भाव करता है, उसी का नाम कैसे लिख दें? जैसे दूध से लिख दें, सूख जाएगा, दिखेगा भी नहीं, और वो मिठाई उसी व्यक्ति को खिला दी जाए अपने हाथों से किसी प्रकार से, है ना। तो भी हमने देखा कई बार ऐसे बैर भाव भी होते हैं जो हमारे घर में ही होते हैं, आसपास होते हैं, हमारे ऑफिस में होते हैं, जिनके साथ हमारा उठना बैठना बोलचाल भी होती है, लेकिन होते वो शत्रु हैं हमारे। तो उन्हीं का नाम लिख करके कोई खाने की चीज़ उनको खिला दी जाए, उन्हीं को खिला दी जाए, कोई नुकसान की बात नहीं है इसमें। अब जैसे कोई मिठाई है, कोई ऐसी चीज़ है, खिला दी जाए, उसमें कोई हर्ज नहीं है। उससे प्रेम बढ़ता है, आपस में प्रेम बढ़ता है। अब आप देखो ना, जी, ज़िंदगी में हमें घर का भोजन कितना अच्छा लगता है। कितने भी फाइव स्टार होटल का भोजन आप खा लीजिए, लेकिन जो स्वाद घर के भोजन में है और जो मिठास, प्रेम, वात्सल्य है, वो ज़िंदगी ज़िंदगी में कहीं नहीं मिलता। हमारा खिंचाव घर के भोजन की तरफ बना रहता। तो ऐसे ही किसी भी खाने पीने की चीज़ पर, मीठी चीज़ पर, किसी पर भी उसी व्यक्ति का नाम लिख करके उसी को खिला दिया जाता है तो प्यार बढ़ जाता। ये हम प्यार बढ़ा रहे हैं, है ना, प्रेम बढ़ जाता। और कई उपाय ऐसे होते हैं जो चौराहे पर किए जाते हैं, उल्टे सीधे प्रयोग होते हैं, उनकी मैं आपको राय नहीं दूंगा। कभी भी कोई भी आपका कितना भी शत्रु क्यों ना हो, लेकिन किसी के लिए कोई भी बुरे प्रयोग नहीं करने चाहिए। आप अपनी तरफ से सदैव अच्छा करें। कोई नहीं देख रहा है ना, परमात्मा देख रहा है, भगवान देख रहे हैं। आप जो नेकी कर रहे हैं प्रभु उसे देख रहे हैं और आपके साथ एक दिन अच्छा ही होगा। वही व्यक्ति एक दिन देख लेना आपसे माफ़ी मांगेगा, वही व्यक्ति आपको लालायित रहेगा आपसे हाथ मिलाने के लिए, आपसे दोस्ती करने के लिए, आपसे बात करने के लिए। आप ओम ज्ञानी नाम भी पढ़ने लग जाइएगा ना, आपको अच्छा तजर्बा हो तो मैं बताइए। दूसरी बात, त्रयोदशी के दिन, शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी के दिन पाँच किलो गुड़ थोड़ा थोड़ा ले जाएं, गाय को खिलाएं। पाँच किलो ले जाएं, थोड़ा थोड़ा गाय को खिलाएं। तीन त्रयोदशी ऐसा करें और एक लोटे में थोड़ा गंगा जल, थोड़ा दूध और थोड़ा अन्य जल वगैरह मिला करके और उसमें कुशा डाल दें और वो कुशा मिश्रित भगवान शिव पर धीरे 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 चढ़ा दें, दीप जला दें और वहीं बैठ कर के एक बार या पांच माला ओम नमः शिवाय की करें। ऐसा पांच त्रयोदशी कर लीजिएगा मेरे दर्शकों, मेरे साधकों। आप देख लेना उस व्यक्ति के मन से वैर भाव हमेशा के लिए हट जाएगा। वो शंभू हैं, वो भोले हैं, रावण को किस प्रकार से वर दे दिया करते थे, है ना, तो शंभू हैं ये। तो ऐसा भी करने से आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। आशा करता हूँ जो आज इसमें कुछ उपाय बताए हैं आप करके देखें, आपके मन में और उस व्यक्ति के मन में बहुत अच्छे से मित्रता उत्पन्न होने लगेगी। आइए साधकों, समय हो चला आज की ध्यानमाला का। आज की ध्यानमाला में जुड़ते हैं हम भगवान श्री हरि से।
ॐ करारविन्दे न पदारविन्दं मुखारविन्दे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। कस्तूरीतिलकं ललाटपटले वक्षस्थले कौस्तुभं नासाग्रे वरमौक्तिकं करतले वेणुकरे कङ्कणं सर्वाङ्गे हरिचन्दनं सुललितं कण्ठे च मुक्तावले गोपास्ति परिवेष्टितो विजयते गोपालचूडामणि। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं सुवाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगवृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्।
कवच बना लें, ध्यान करें, कृष्ण जी का आशीर्वाद हम सबके ऊपर बरस रहा है।
ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। ऐसे और भी बहुत मंत्र हैं, जैसे वर्णमाला स्तोत्र है, बजरंग बाण है, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन मैंने आपको बड़ा आसान से तरीके बताए हैं, आप ये करें और बहुत अच्छे से। भाई सबका रहने का मन करता है, कोई हमारा शत्रु ना हो, सब हमसे प्यार रखें, प्यार करें, हमें चाहें और हम भी दूसरों को चाहें। यदि हम अपना सम्मान चाहते हैं तो हमें दूसरों का सम्मान भी करना आना चाहिए, तभी बात बराबर होती है। आप इन उपायों को करें, आपको लाभ मिलेगा। फिर भी यदि कुछ ऐसा लगता है कि बात बन नहीं रही तो किसी मर्मज्ञ व्यक्ति को या तो अपना हाथ दिखा लें या अपनी कुंडली, एक बार कुंडली में जो छठा स्थान होता है शत्रु का होता है, उसका अवलोकन करा लें, तो भी बहुत सारी बातें आपको समझ में आ जाएंगी। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
मैं बहुत दिनों से तलाश में था कि कोई ऐसा मंच मिले या कोई ऐसे मुझे गुरु मिले जो कि मेरे को आध्यात्मिक क्षेत्र में आगे ले जाने का प्रयास करे। तो अपने गुरुदेव को उसमें दिखा तो मैं डायरी से भी नोट करते गया कौन सी समस्या कैसे सॉल्व होगी, कौन सी समस्या क्या होगी। तो मैं इसके पहले भी कई जगह रहा हूँ, लोग मेरे से पूछते थे हमारा ये प्रॉब्लम है कैसे करना है, वो प्रॉब्लम है कैसे करना है। तो बहुत कुछ चीज़ें ऐसे मतलब मैं संतोष में खोजने का प्रयास करता हूँ कि वो मुझे मिले और जो भी मिला है उनसे बहुत कुछ मुझे सीखने को मिला।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।